हेलो दोस्तों, नमस्कार। SMKC चैनल में मैं आप सभी लोगों का दिल से बहुत बहुत स्वागत करता हूं। सो दोस्तों, इस वीडियो में यहाँ पे बात होने वाली है हमारे जो प्राइम मिनिस्टर है मिस्टर नरेंद्र मोदी, तो उन्होंने कुछ यहाँ पे बातें बोली है जो एक पर्टिकुलर सेक्टर को बहुत ही ज़्यादा एक इनडायरेक्टली यहाँ पे क्या कर रही है, टारगेट कर रही है। एंड टारगेट कर रही है मतलब अच्छे पॉइंट ऑफ व्यू से ही। सो उसी के बारे में यहाँ पे बात होने वाली है। तो चलिए दोस्तों, फटाफट से वीडियो को स्टार्ट करते हैं। बट उससे पहले आप देख सकते हो आज के दिन भी बहुत सारे वीडियोस आ चुके हैं। सारे वीडियो की लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। ये मैं बार बार इसीलिए बताता हूँ दोस्तों क्योंकि बहुत सारे लोगों तक नोटिफिकेशन नहीं जाती है एंड नोटिफिकेशन भेजना ये मेरा काम नहीं है, तो इसलिए मुझे ये बताना पड़ता है। सो दोस्तों, दोनों चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, ये वाला भी मेरा ही चैनल है, लिंक ऊपर आई बटन पे नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। सो दोस्तों, अभी हम लोग आ चुके हैं बिल्कुल हमारे नॉर्मल स्क्रीन के ऊपर। एंड आज के दिन अगर प्राइम मिनिस्टर जी का अगर आप लोगों ने स्पीच देखा होगा तो उन्होंने बहुत सारी बातें की है। ऑब्वियसली एक पर्टिकुलर पॉइंट के ऊपर उनका स्पीच नहीं था, बट जैसे मैंने आपको बताया कि कुछ पॉइंट्स मैं आप लोगों को हाईलाइट करके यहाँ पे बताऊंगा। एंड एक पर्टिकुलर सेक्टर के बारे में उन्होंने बहुत ही ज़्यादा पॉजिटिविटी के साथ यहाँ पे बातें की एंड कुछ फ्यूचर की भी एक इनडायरेक्टली हिंट भी दिया है। तो कौन से सेक्टर के बारे में, तो उन्होंने ये बातें की है आईटी सेक्टर के बारे में। यस दोस्तों, आप चाहो तो स्पीच एक बार देख सकते हो, रीड कर सकते हो। आईटी सेक्टर के बारे में उन्होंने यहाँ पे मतलब जो उनकी जो स्पीच अगर आप लोग सुनोगे तो वो बहुत ही ज़्यादा इंप्रेस थे, हाईली इंप्रेस थे आईटी सेक्टर से रिलेटेड, डिजिटलाइजेशन से रिलेटेड जितनी भी चीज़ें हैं उनसे रिलेटेड। क्योंकि उन्होंने स्पीच में बताया कि इंडिया में जो रिकवरी यहाँ पे चल रही है, सिर्फ इंडिया में भी नहीं पूरी दुनिया में भी अगर आप लोग बात देखोगे तो उसमें एक बहुत बड़ा बहुत बड़ा कंट्रीब्यूशन है आईटी सेक्टर का। क्योंकि कोविड के वजह से सब कुछ जो रुका हुआ था वो वापस उसी रफ्तार से हम लोग को चलते हुए देखने को मिला। एंड उस पीरियड में भी कुछ चीज़ें हम लोग को कंटिन्यू होते हुए देखने को मिल रही थी, उसका बहुत बड़ा श्रेय जाता है आईटी सेक्टर। ये मेरे शब्द नहीं है, प्राइम मिनिस्टर जी के शब्द है एंड सच भी है। आईटी सेक्टर के कारण वर्क फ्रॉम होम चलता रहा, जिसके कारण यहाँ पे मतलब बोलते हैं ना लाइफस्टाइल रुकी नहीं। हाँ, स्लो ज़रूर हुई बट कंप्लीटली रुकी नहीं। एंड इसी के चलते यहाँ पे अगर हम लोग बात करें तो सरकार ने ये भी कहा है, सरकार मतलब मोदी जी की बात हो रही है कि आईटी इंडस्ट्री की अगर हम लोग बात करें तो कुछ ऐसे रेगुलेशंस है जो कि अननेसेसरली उनका जो ग्रोथ है ना, या फिर आ, उनका जो काम है स्पीड से चलता है उसमें वो रुकावट लेके आते हैं अननेसेसरली, राइट। तो उसको ही ख़त्म करने का यहाँ पे प्लान यहाँ पे मोदी जी ने यहाँ पे बताया है। आप चाहो तो उनका स्पीच देख सकते हो, उन्होंने खुद बोला है कि अननेसेसरली जो रेगुलेशन है, हर कोई चीज़ की बात नहीं की है, वो क्या करने वाले यहाँ पे हटाने वाले आईटी सेक्टर के लिए। क्योंकि आईटी सेक्टर एक ऐसा सेक्टर है जिसको यहाँ पे किसी तरीके से ज़्यादा मदद भी नहीं हुई है, क्योंकि उन्होंने ज़बरदस्त यहाँ पे कोविड में अगर आप देखोगे तो ज़बरदस्त पैसे कमाए हैं। ऑनलाइन प्लेटफॉर्म, जैसे मैंने इससे पहले भी आपको बताया, आप अपने आजू बाजू भी नोटिस करोगे या फिर आप मैक्सिमम जो लोग वीडियो भी देख रहे हैं ना, आप देखोगे कि वर्क फ्रॉम होम, राइट, जो बंदा पहले घर में था, घर में मतलब ऑफिस में जाता तो वो आज घर में रह के पढ़ा रहा है, उसके लिए सॉफ्टवेयर क्रिएट हो रहे हैं, राइट, अलग अलग ऐप्स क्रिएट हो रहे हैं। तो ये सब चीज़ें आईटी से ही डायरेक्टली ना इनडायरेक्टली जुड़ी हुई है। सो आईटी सेक्टर को एज सच कोई मदद की ज़रूरत नहीं थी, बट स्टिल यहाँ पे अगर आप लोग प्राइम मिनिस्टर की बातों को यहाँ पे देखोगे तो उन्होंने बहुत ही हाईली मतलब बताया कि वो बहुत ही ज़्यादा इंप्रेस यहाँ पे हो चुके हैं आईटी सेक्टर एंड उनसे जुड़े जितने भी कंपनियाँ हैं एंड जितने भी लोग हैं, चाहे एम्प्लॉयज़ हो, वर्कर्स हो, ऑफिसर्स हो, जितने भी मैनेजमेंट से लेके टॉप टू बॉटम जितने भी लोग हैं, जिन्होंने जिस तरीके से काम किया है वो डेफिनेटली आईटी सेक्टर से खुश है। सो ज़रूर हम लोग कह सकते हैं दोस्तों फ्यूचर में आईटी सेक्टर से रिलेटेड अगर कोई अच्छी न्यूज़ सरकार से और से हम लोग को देखने को मिली तो आप लोगों ने शौक नहीं होना चाहिए। मैं वापस कह रहा हूँ, ये सारी चीज़ें ऐसा लिखी नहीं जाती कि मैं आप लोगों के लिए कुछ करूँगा, ये उनके स्पीच में हिडन चीज़ें होती है जो उन्होंने यहाँ पे बोली है। जैसे मैंने बोला ना कि अनवांटेड जो रेगुलेशन है, अननेसेसरी है, उसको हटाने की वो बात यहाँ पे कर रहे हैं। तो डेफिनेटली आईटी सेक्टर का जो काम है वो और भी स्पीडी वे से यहाँ पे आगे बढ़ सकता है। सो दोस्तों मैं आप लोगों को सिर्फ इतना ही कहना चाहूँगा कि आईटी सेक्टर के अगर स्टॉक अगर आपके पास है तो ज़रूर उसको कंटिन्यू करना है। मैं इससे पहले भी बता चुका हूँ कि आईटी सेक्टर ये एक ऐसा सेक्टर है जो कि 2020 तक तो इंपॉर्टेंट था, बट ये जो 2021 है ना, इसका इंपॉर्टेंस कुछ ज़्यादा ही बढ़ चुका है। आप लोग खुद चाहो तो कंपनी के नंबर्स देख लेना, TCS, Wipro, Infosys, राइट, ये सारे दिग्गज जो कंपनियां हैं, HCL Technology, जितने भी नाम हैं, उनके क्वार्टर थ्री के नंबर ऐसे थे जो कि 10 साल में कभी नहीं आए। ऐसा क्यों हुआ? आप लोग ने कभी स्टडी किया है? सुनना अलग बात होती है एंड समझना अलग बात होती है। कभी समझने की कोशिश की है? क्योंकि दोस्तों सब कुछ ऑनलाइन हम लोग को जाते हुए देखने को मिला है एंड ऑनलाइन जाने के लिए सपोर्ट तो टेक का ही लगेगा ना, तो हर किसी कंपनी का यहाँ पे हम लोगों को इस्तेमाल होते हुए देखने को मिला है। तो इसीलिए आईटी सेक्टर दोस्तों ये बहुत ही ज़बरदस्त परफॉर्मेंस दे रहा है एंड आगे भी फ्यूचर में आईटी सेक्टर बहुत ज़बरदस्त परफॉर्मेंस देने वाला है। इनफैक्ट मैं आप लोगों को ये भी बताना चाहूँगा, देखिए मार्केट हायर लेवल पे चल रहा है, कभी तो टाइम ऐसा आएगा कि मार्केट गिरेगा, करेक्शंस आएंगे, बड़े करेक्शंस भी आएंगे, राइट। तो वो जो पैसा है मुझे ऐसा लगता है कि आईटी सेक्टर की ओर बहुत ज़्यादा बढ़ सकता है। एंड मैं पर्सनली चाहता हूँ, पर्सनली मैं चाहता हूँ, ओपनली बोलना चाहूँगा, मैं चाहता हूँ आईटी सेक्टर के क्वालिटी स्टॉक्स गिर जाए। यस, क्यों गिर जाए? क्योंकि क्वार्टर थ्री के नंबर्स तो उन्होंने फोड़ डाले हैं, आप देख सकते हो 10 साल में नंबर्स नहीं आए, ऐसे नंबर्स उन्होंने बताए। तो आपको चाहिए क्या? आपको सिर्फ एक ही चीज़ चाहिए, जितना हो सके ये ज़बरदस्त गिरे। अभी इतने से गिर के कुछ नहीं होने वाला है, और ज़बरदस्त गिरने चाहिए ताकि ये चीप लेवल पे अवेलेबल हो। एंड मैं ये नहीं कह रहा हूँ कि हर किसी आईटी सेक्टर के स्टॉक को पिक कर लो, जिस कंपनी के क्वार्टर थ्री के नंबर्स बहुत ही शानदार है, जैसे मैंने बताया कि 10 साल में नंबर नहीं है, ऐसे नंबर बताए आपको गूगल के ऊपर मिल जाएगा, मैंने खुद वीडियोस भी बनाए हैं। ऐसे कंपनी के शेयर अगर आपको नीचे मिल जाते तो खरीद लेना। एंड देखा जाए तो पूरा आईटी सेक्टर ही भाग रहा है, राइट। तो ये सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ है दोस्तों जो कि मैं आपको बताना चाहूँगा कि अगर मैं आपके जगह पे रहूँगा सो डेफिनेटली आईटी सेक्टर के शेयर्स मैं तो यहाँ पे फिलहाल बेचने की कोशिश नहीं करूँगा। लंबी अवधि में और भी ज़्यादा हम लोगों को ये फ़ायदा करके देने वाले। थोड़ा लॉन्ग टर्म की सोचो, जो मैं यहाँ पे एडवांटेज वाली सिचुएशन बता रहा हूँ कि कोविड अभी भी थोड़ा सा बीच बीच में आता है ना कि कोविड की वजह से वापस क्या लॉकडाउन की चीज़ें ऐसे थोड़ी सी बताई जा रही, नेशन वाइड ऐसा कुछ नहीं होगा, प्लेसेस वाइड यहाँ पे बात हो रही है। सो आईटी सेक्टर वालों को कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा। यस, जो कंपनियाँ बिजनेसेस ग्राउंड के इस पे चलती है, राइट, फिजिकली ऐसी चलती है, उनको यहाँ पे दिक्कतें हो सकती है। सो आईटी सेक्टर का सबसे बड़ा एडवांटेज है एंड बहुत ही शानदार परफॉर्मेंस ये ऑलरेडी स्टॉक दे चुके हैं। ये आज की गिरावट में क्या होगा, कुछ भी नहीं होगा। मैं सिर्फ आपको जूम करके बताना चाहूँगा, जस्ट ये चेक कर लो, सेवेंटी परसेंट, सत्रह percent, sixty two, fifty three, thirty nine, कुछ तो नॉट अवेलेबल शायद से इशू रहेगा, ninety five, seventy six, seventy eight, seventy four, पूरा सेक्टर क्या भागा है। तो ये ऐसी चीज़ें नहीं भागती है, टाइम पास के लिए नहीं भागती है। एंड सरकार के सपोर्ट से तो इतना बूम नहीं आता, ये खुद के दम के ऊपर भागे हुए हैं। हाँ ठीक है, आज के दिन आप देख सकते हैं, देखिए ये माइनस माइनस, तो इसका अर्थ ये थोड़ी है कि इन चीज़ों को नज़रअंदाज किया जाए। तो यही कहना चाहूँगा कि आईटी सेक्टर के शेयर्स अगर आपके पास रहेंगे तो ज़रूर आप लोगों को फ्यूचर में भी इसमें धमाका होते हुए देखने को मिलने वाला है, बट उसके लिए वक्त लगेगा। इसके पहले भी मैं ऐसे वीडियो बना चुका था कि आईटी सेक्टर के स्टॉक को होल्ड करो, नंबर्स के बाद आप लोग देख सकते हो वो स्टॉक्स कहाँ के कहाँ आ चुके हैं। सो आगे भी ये ऐसी चीज़ें होने वाली है, बड़े धमाके हम लोग को आईटी सेक्टर में। एंड याद रखना, जब मार्केट गिरेगा, पर्सनली मुझे ऐसा लगता है, मैं गलत जा सकता हूँ, मुझे ऐसा लगता है कि आईटी सेक्टर ये सबसे ज़्यादा फोकस में रहेगा, क्योंकि ज़बरदस्त चला है ना, नंबर्स भी अच्छे हैं, सब कुछ अच्छा है, डिविडेंड भी है, बोनस भी है, बायबैक भी है, राइट। कंपनी अपने एम्प्लॉयज़ के लिए 700 करोड़ का बोनस दे रही है। क्यों ये सब कुछ चल रहा है, इतना पैसा उन्होंने कमाया आईटी सेक्टर ने। सो ये बात याद रखना, अगर मार्केट गिरे तो पैनिक नहीं तो होना ही नहीं है। अभी जो लोग मेरे से जुड़े हैं इस चैनल से, उनको तो पता है, वो तो राह देखते हैं कि कब मार्केट गिरे, क्योंकि अच्छे क्वालिटी स्टॉक पिक करने तो वही हम लोगों के लिए शॉपिंग की चांसेस बोलते हैं ना, डिस्काउंट में मिलना शुरू हो जाते हैं। सो आईटी सेक्टर के शेयर्स अगर आपके पास रहेंगे, पर्सनली मुझे ऐसा लगता है ज़रूर होल्ड करना। प्राइम मिनिस्टर ने जो बातें यहाँ पे बोली, इनडायरेक्टली सिग्नल ज़रूर देता है कि आगे आईटी सेक्टर में और भी कुछ हम लोगों को सरकार की ओर से भी कोई सपोर्टिव वाली न्यूज़ भी यहाँ पे देखने को मिल सकती है, राइट। इसका अर्थ ये नहीं कि सरकार इनको पैसे वैसे देगी, इनको ज़रूरत क्या है, इनके पास खुद ही इतना ज़्यादा पैसा है कि बाकी लोगों को दे रहे हैं, बट कुछ तो यहाँ पे एडवांटेज हो सकती है। रेगुलेशंस यहाँ पे जैसे मैंने बताया ना, अनवांटेड हट सकते हैं, सो एडवांटेज कुछ ना कुछ फॉर्म्स में इनको ज़रूर यहाँ पे मिल सकता है। एंड विन विन सिचुएशन है, अगर नहीं भी मिला तो क्या फ़र्क पड़ता है, इतना तगड़ा सेक्टर है, इसको वैसे भी किसी चीज़ की ज़रूरत भी नहीं है। बट सिर्फ ये पॉइंट आप लोगों को बताना चाह रहा था, इसलिए वीडियो यहाँ पे बनाया है। सो अगर आपको वीडियो पसंद आए तो लाइक एंड शेयर कर देना। So that's it, thank you very much दोस्तों, we will be meeting our next video, तब तक के लिए बाय बाय।